प्रेस दे बेल आइकन ओन दे यूट्यूब आप एंड नेवर मिस अनादर अपडेट मोटू लाला में आप लोगों का स्वागत्य मित्रों मेरे कन्या राशी वाले मित्र अपना अक्टूबर दोहजार उन्नेस का मासिक राशी फल जानने के लिए व्याकूल लोंगे तो चलिए मित्रों हम आपको बताते हैं कि मेरे कन्या राशी वाले मित्र अक्टूबर 2019 में करोड़ पती बनेंगे की रोड़ पती तो चलिए शुरू करते हैं तो मित्रों सबसे पहले बात करते हैं मेरे कन्या राशी वाले मित्रों के व्यक्तिकर जीवन के बारे में यानि की इंडिविजुल लाइफ यानि की ओवरॉल मन्त के बारे में इस महीने आपकी कार्य पद्यतियों में परिवर्तन आएंगे और जीवन में गुणात्मक परिव पड़ा देंगे इस समय अधिक धनराशी की आवशक्ता पड़ेगी और आपकी समस्त कारेप्रणाली इसी से प्रभावित होगी और संचालिद भी होगी घर परिवार या कोटों में किसी बड़े आयोजन की चर्चा होगी और आप उसका भाग बन सकते हैं ब्रहस्पति अपन आश्वासन भी मिल सकता है इस समय कुछ नए लोग आप से जुड़ना चाहेंगे परंतु ब्रहस्पति देवता चाहते हैं कि परियाप्त परिक्षन किये बिना किसी को अपने व्यवसाय में या जीवन में नहीं आने दें मित्रों अब बात करते हैं आपकी जौब आपके बिजनस याने की आपके व्यवसाय जीवन की इस महीने आर्थिक लाप की मात्रा बढ़ेगी आपको विशियों में साधारन से परिवर्तन हो सकते हैं आप कुछ नया भी आजमाएंगे व्यवसाय के सौंदर रिपक्ष पर भी ध्यान देंगे राशी पर से ब्रहमन कर रहे म तीवर आवेश उत्पन करते हैं महीने के मध्य में जबकि राशी से केंदर में केवल पाप ग्रह होंगे आपको स्वभाव पर अत्यादिक नियंतरन रखना होगा सारी सफलता इसी बात पर निर्भर करेगी कि आप आर्थिक दबाव या सामाजिक दबाव को कितना जहल पा अपने श्रेश नवांचों में हैं यह चाहेंगे कि आपका काम आगे बढ़े और संसाधन उपलब्द हो जाएं मित्रों अब बात करते हैं मेरे कन्या राशी वाले मित्रों के रिष्टे नातों की अर्थात रिलेशन्शिप्स की रिष्टे नातों के मामलों में यह महीना निर्नायक रहेगा आप अपने व्यवसाय और निजी समंदों को ढंक से निभाना चाहेंगे और उनमें आए हुए अवरोध को भी दूर कर देना चाहेंगे नए लोग अधिक सहायक सिद्ध होंगे इस महीने की प्रमुक विशेष्टा नए मित्र का मिलना वर नए सहयोग् परिवार के लोगों का किसी छोटे मुद्य पर गतिरोध हो सकता है परंतु वह अस्तिती अधिक दिन नहीं रहेगी मित्रों अब बात करते हैं मेरे कन्या राशी वाले मित्रों के स्वास्थ के बारे में अर्थात हेल्थ के बारे में थोड़ा बहुत रक्त विकार परेशा जानी होगी खान पान पर ध्यान देंगे तो चोडों के दर्द में राहत मिलेगी तुचा समंदी अलर्जी हो सकती है जो की जगह बदलने के साथ ठीक हो जाएगी तो मित्रों मैं आशा करता हूं मैंने आपको उचित जानकारी दी होगी देखते रहिए मोटू लाला इस च करके तो देखते रहिए मोटू लाला और अभी के लिए मुझे आ गया दीजे नमस्ते